कोई आपको ऐसा काम बोलता है जो आपको अजीब लग रहा है करने में या आप कंफर्टेबल नहीं है करने में, बोल दें नो थैंक यू। सबके सारे दोस्त सिगरेट पीते हैं या आपके ऑफिस में सब लोग सिगरेट पीते हैं, तो वो अब आपकी शक्ल देख रहे हैं और आपको कह रहे हैं यार आप भी पी लो, शर्माए नहीं, नो थैंक यू बोल दें। शादी नहीं करनी आपको उस बंदे से या उस बंदी से जिससे आपको कहा जा रहा है कर लो, बोल दें नो थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर फैज़ान। अगर आप ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं या ज़िंदगी में सुकून चाहते हैं कम अज़ कम, तो नो bolna seekhain। मैं जानता हूँ ये लोगों के लिए, काफ़ी लोगों के लिए नो bolna बहुत मुश्किल है, तो वो हर इंसान को और हर इंसान की हर रिक्वेस्ट को येस बोल देते हैं। वो सोचते हैं कि अगर इंसान को नो बोल दिया तो ये बंदा गुस्सा ना हो जाए या कहीं उसको बुरा ना लग जाए, या अगर नो बोल दिया तो उसके बाद जो सवाल आएंगे उनको आंसर करने की हिम्मत नहीं है और बड़ी ऑकवर्डनेस हो जाएगी, तो ये चाहिए ही नहीं। इस चक्कर में बेशक मैं ख़ुद कुचल जाऊँ, अगले बंदे की रिक्वेस्ट को मैं हाँ बोल देता हूँ। क्या आप उन लोगों में से हैं कि अगर आपको अगला बंदा कोई इनवाइट करे कहीं जाने के लिए या कहीं आने के लिए, तो आप फ़ौरन बग़ैर सोचे फ़ौरन, चाहे आप ना bolna चाह रहे हो, आप उनको बोल देते हैं जी हाँ बिल्कुल परफेक्ट, मैं तो आ जाऊँगा, मैं तो इसी दिन के लिए तो पैदा हुआ था। आपने खुद अभी तक सोचा भी नहीं और आप दिल में चाह रहे हैं कि ना बोलूँ, लेकिन इसका टाइम नहीं मिला, आपने फ़ौरन चट करके यस बोल दिया। तो आप अकेले नहीं हैं, हम सबके साथ ये मसला होता है। हम में से बहुत सारे लोग जो है ना वो people प्लीज़र हैं कि सबको खुश रखना है, अगर नहीं, नहीं भी bolna है तो नहीं bolna है, नहीं आपने ये ऐसे ही ऑटोमेटिकली मुंह से निकल जाता है, क्योंकि हमें पूरी ज़िंदगी दिखाया गया है, पढ़ाया गया है, समझाया गया है कि अगर आपने इंसान अच्छा बनना है, अगर आपने अच्छा पार्टनर बनना है, अच्छा आपने दोस्त बनना है, तो हर चीज़ का जवाब यस होना चाहिए आपकी तरफ से। होता क्या है अगर आप हर चीज़ यस बोलेंगे, पहली बात आपकी कोई वैल्यू नहीं होती, क्योंकि अगला बंदा आपको टेकन फॉर ग्रांटेड भी लेता है कि यार ये एक बकरी है, इसको जो बोलूँगा वो कर देगा, इसको जो मैं सोचूंगा ये वो भी उसको कर देगा, जो मैं नहीं बोलूँगा ये भी उसको कर देगा। और किसी चीज़ में आपने आज तक नो बोला नहीं है तो आपकी कोई भी बात की ना वैल्यू नहीं है, क्योंकि हर बंदा सोचता है कि यार ये चार पांच चीज़ें हैं, कोई कहीं इनवाइट करना है फॉर एग्जांपल, तो आपकी ओपिनियन नहीं पूछता कोई, वो पता है यार इसको हम जो बोलेंगे मान लेगा, या कोई काम है जिसमें आपको वो देंगे कि यार ये इसको दे दो ये कर लेगा, तो आपकी अपनी कोई इनहेरेंट वैल्यू नहीं बचती, क्योंकि लोग समझते हैं कि यार ये टेकन फॉर ग्रांटेड है। अगर आपको ऐसे इंसान हैं जो दूसरों का बहुत ख्याल करते हैं या आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल करें, अच्छी बात है, क्योंकि ऐसे लोग बहुत कम होते हैं, पहली बात तो गुड जॉब। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि उनका ख्याल करते रहें ज़्यादा अरसे तक, तो आपकी अपनी ज़रूरियात भी पूरी होनी चाहिए, आपकी अपनी फ़िज़िकल हेल्थ इंपॉर्टेंट है, आपकी अपनी मेंटल हेल्थ इंपॉर्टेंट है। और अगर आप सब कुछ हर वक्त करते रहेंगे तो आपके अपनी कैपेसिटी कम होती जाएगी। एक वक्त आएगा आप स्ट्रेस्ड हो जाएंगे, आप ब्रेक डाउन हो जाएगा आपका मेंटली, या आप बिल्कुल अंदर से थक के चूर हो चुके होंगे, क्योंकि आप हर वक्त बुकड रहे हैं दूसरे लोगों के लिए। तो अगर आप चाहते हैं कि दूसरे लोगों का आपके जो इर्द गिर्द हैं कंटिन्यू करें ख्याल करना, अपना ख्याल करना भी ज़रूरी है। सबके सारे दोस्त सिगरेट पीते हैं या आपके ऑफिस में सब लोग सिगरेट पीते हैं, तो वो अब आपकी शक्ल देख रहे हैं और आपको कह रहे हैं यार आप भी पी लो, शर्माए नहीं, नो थैंक यू बोल दें। कोई आपको ऐसा काम बोलता है जो आपको अजीब लग रहा है करने में या आप कंफर्टेबल नहीं है करने में, बोल दें नो थैंक यू। शादी नहीं करनी आपको उस बंदे से या उस बंदी से जिससे आपको कहा जा रहा है कर लो, बोल दें नो थैंक यू। लेकिन ऑफकोर्स ये कोई रीज़न एक वैलिड इसमें होना चाहिए। एक शादी एक अलग पूरी एक डिस्कशन है, ये नो नाक टेढ़ी इसलिए मैंने शादी नहीं करनी, बट एक वैलिड रीज़न। जंक फूड सब खा रहे हैं, आप भी खा रहे हैं, कट करें उसको तो अगली बार जंक फूड है बोल दें नो थैंक यू, वरना हार्ट जो डिजीज़ है आपकी, हार्ट अटैक, उसके लिए आप येस प्लीज़ बोल रहे हैं। कोई आपका चीज़ें यूज़ कर रहा है जो तबाह करके वापस देता है या कभी नहीं देता, उसको बोल दें नो थैंक यू। आपको किसी और से कंपेयर किया जा रहा है कि यार वो देखो वो कैसा है, तुम कैसे हो, नो थैंक यू। आपने डॉक्टर नहीं बनना, आपने आर्किटेक्ट बनना है, आपने कुछ और बनना है, बट आप पे इम्पोज किया जा रहा है कि नहीं आप यही करो, और आपको पता है कि आप शानदार तरीके से उसमें fail होंगे क्योंकि आपका कोई ना एप्टीट्यूड है ना आपका वो आईक्यू लेवल है उस पर्टिकुलर क्या कहते हैं करियर के लिए, बोल दें नो थैंक यू। फारिग किस्म के आपके सराउंडिंग में लोग हैं जो आपको अंदर से ड्रेन कर रहे हैं, toxic लोग पे बहुत दफ़ा मैं बोल भी चुका हूँ, कटाएं को, नो थैंक यू। अच्छा, क्यों और कैसे आपने नो bolna सीखना है, इसी के लिए वीडियो देख रहे हैं ना। पहली चीज़, पहले दिमाग में बिठा लेंगे किसी सवाल अगर कोई है तो उसका आंसर नो भी हो सकता है, उसका आंसर येस भी हो सकता है। ये बहुत छोटी सी चीज़ है, लेकिन आपने वायरिंग अपनी ब्रेन की ट्यून करनी है। बल्कि ये स्कूल से सिखाना चाहिए बचपन से कि अगर कोई चीज़ नहीं पसंद बेटा या बेटी, नो बोल दो। या आपको ज़रूरी नहीं है कि कोई चीज़ आपको पसंद है वो आपने ज़बरदस्ती अपने बच्चों को भी सिखानी है, या अगर उसको पसंद नहीं है तो अब आप शक्ल बना रहे हैं कि पागल किस्म का बच्चा है ये, किसका बच्चा है ये। ज़रूरी है ये, क्योंकि इस तरह बच्चों को ये समझ आता है बड़े होके कि यार ऑप्शन दूसरा भी है, नो भी बोलते हैं किसी चीज़ पे। दूसरी चीज़, पर्सनल बाउंड्रीज आपको अपनी लाइफ में सेट करनी पड़ेगी। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दुनिया में क्या है? पैसे नहीं, मेंटल हेल्थ। मेंटल हेल्थ सबसे इंपॉर्टेंट है, वो आपकी अपनी मेंटल हेल्थ सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हर बंदे की अपनी एक बिलीफ सिस्टम है, हर बंदे की अपनी एक वैल्यू है, हर बंदे की अपनी एक सेल्फ रिस्पेक्ट है, हर बंदे की अपनी एक लिमिट है, हर बंदे के कुछ उसूल हैं। तो एक बॉक्स के अंदर जो है ना आप अपने सर्टन पैरामीटर्स सेट करते हैं, क्योंकि आपकी अपनी लाइफ है, इसमें आपका अपना भी कुछ control होना चाहिए, आपकी अपनी फीलिंग्स भी हैं। तो इसलिए इस सबको इंटैक्ट रखने के लिए आपको बाउंड्रियाँ सेट करनी पड़ती हैं और वो नो से सेट होती हैं। अच्छा, करना किस तरह है? आपने ये देख लिया कि इंपॉर्टेंस क्या है कि करना किस तरह है। सबसे पहले तो आप मिरर में जाके प्रैक्टिस कर लें, आईने में देखें और प्रैक्टिस कर लें। जितना प्रैक्टिस करेंगे नो bolna, उतना कंफर्टेबल होंगे आप बोलने में। ये ना हो ना प्रैक्टिस, प्रैक्टिस के बगैर आप जाके जैसे किसी ने कुछ बोला और आपने नो बोलने के चक्कर में फिर येस बोल दिया। तो प्रैक्टिस हर चीज़ में लाइफ में यही है, जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना बेहतर होंगे। और प्रैक्टिस करना सिर्फ पहली बात तो ये आपने अपने आप से प्रैक्टिस कर लिया आईने में देख के, मिरर में देख के। दूसरा, कोई लो स्टेक की सिचुएशन हो जिसमें इतना कुछ खो नहीं रहा आपको या इतना कोई वैल्यूएबल डिसीजन नहीं लेना। दुकानदार को नो बोलने भाई टमाटर महंगा है, ओके सॉरी मैं नहीं ले रहा, नहीं बाजी वो कोई करेगा आपको, लेकिन आपने नो बोल दिया कि एक छोटी सी चीज़ है, आपने प्रैक्टिस किया तो आपको कॉन्फिडेंस आया कि मैं इस पर तो बोल ही सकता हूँ। ये बोलना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ब्रेन को आप आहिस्ता आहिस्ता ट्रेन कर रहे हैं कि छोटी छोटी चीज़ों पर आपने इतनी दफ़ा प्रैक्टिस कर लिया कि अब किसी बड़े आदमी ने और इम्पोर्टेंट आदमी ने जिसका आप ख्याल भी करते हैं उसने आपसे कोई चीज़ बोली है या आपके ऑफिस में किसी ने आपको कुछ बोला है तो थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिसीजन है ना, ज़्यादा डिफिकल्ट है नो bolna, आपको ज़्यादा कॉन्फिडेंस है बोलने के लिए। ये तो आपने प्रैक्टिस कर लिया है कि कैसे करना है। दूसरा, आप एक्चुअली बोलेंगे क्या? पहली चीज़, आप ज़रूरी नहीं है कि पहली दफ़ा में नो बोल दें कि उसने कुछ क्वेश्चन बोला और आपने फ़ौरन नो, ये नहीं होता ज़्यादातर लोगों से, ठीक है, और करना भी नहीं चाहिए क्योंकि ये थोड़ी बदतमीज़ी वाली चीज़ भी लगती है। तो पहली बात तो ये है कि आप टाइम मांग लें, जिसमें pakistan फिट हैं, ये हिट है हम लोग इस चीज़ में। मतलब मुझसे कोई पूछे ना यार काम करना है, सोचता हूँ, बताता हूँ, देखूँगा, पूछना पड़ेगा, राइट। तो ये सारी चीज़ें आपने, अब अगला बंदा समझ भी गया कि ये कटा रहा है और आपने एक तरह से नो भी बोल दिया। डायरेक्ट नो से बेहतर है, ठीक है, लेकिन you can use this to build up the eventual no, ठीक है। दूसरा, आप किसी कॉम्प्लीमेंट या ग्रेटिट्यूड से स्टार्ट करें, क्या नहीं थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे कंसीडर किया ये काम करने के लिए। वो सोच रहा कंसीडर किया, मैं तो बोल रहा हूँ कर दे काम यार ये, लेकिन ये एक तमीज़ का एक वो होता है। तो आप जब थैंक यू बोलेंगे पहले, हालांकि आप उनको अगले बंदे को पता है कि ये शायद नो बोलने की तरफ जा रहा है, लेकिन उसके ब्रेन भी इंसानों की है ना, तो आहिस्ता आहिस्ता वो अफेक्ट ठंडा होता है, उसके लिए एक्सेप्ट करना ज़्यादा चांसेस हैं और मतलब उसको बदतमीज़ी नहीं लगती। तो आप बोले नहीं थैंक यू वेरी मच या सॉरी मैं ये नहीं कर सकता, आई वुड love टू लेकिन मैं ये नहीं कर सकता। तीसरा, पोलाइटली बोलें, कर्टियस होके बोलें और सच बोलें। सच बोलना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर आपका कोई जानने वाला है ना और आप उसे झूठ बोलेंगे कि मैं क्यों नहीं कर सकता ये, वो पकड़ लेगा कि यार ये इसकी आंखें यहाँ जा रही हैं, मुंह यहाँ जा रहा है, देख ये नीचे रहा है, हाथ यूँ कर, उसको एक सेकंड में पकड़ लेगा। तो अगर आप उस अगले सवालों से बचना चाह रहे हैं तो झूठ ना बोलें, सच बोल दें आप कि यार ये क्यों करना चाह रहे हो, यार उस दिन मैं वाकई में बिज़ी हूँ। ज़रूरी नहीं है आपके उस दिन जिस दिन बिज़ी हैं आप घुस जाएं <laughs> उसके स्केड्यूल के अंदर और इनको भी फिट कर लें, बता दें उस दिन मैं बिज़ी हूँ या यार मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं ये नहीं कर सकता। तो honesty is always has always been और अभी भी बेस्ट पॉलिसी है। और तो आप खैर ये प्रैक्टिस कर सकते हैं, या फिर आप मतलब इस तरह भी कर सकते हैं कि यार काश दिन में बस 25 घंटे हो तो मैं कर लेता, या मेरे काश दो मेरे जैसे लोग होते तो मैं दूसरे वाले को आपका काम दे देता करने के लिए, तो अगले बंदे को थोड़ा अफेक्ट नरम होता है इसका। अच्छा, एक और बात बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको कोई बहुत बड़ा रीज़न नहीं चाहिए नो बोलने के लिए, सिर्फ ये रीज़न कि आप सुकून चाहते हैं और ये काम नहीं करना चाहते। अगर जाहिर सी बात है कोई किसी की जान ख़तरे में नहीं है, कोई नॉर्मल छोटा मोटा काम है बट आप नहीं करना चाह रहे, तो बस काफ़ी है वो रीज़न। सेल्फ़ केयर भी एक टर्म है जिसको आप गूगल कर सकते हैं, ज़िंदगी में पहली दफ़ा आप लोगों को समझ आएगी ये टर्म सेल्फ़ केयर, अपना भी ख्याल करना, तो वो रीज़न भी काफ़ी है नो बोलने के लिए। ज़रूरी नहीं है कि आप बचपन में इस तरह होता था ना कि छुट्टी करनी है, वो आज ही पर नाना की डेथ हो गई है, <laughs> वो बेचारे पता नहीं कितनी दफ़ा उनको <laughs> मार चुके होंगे, अल्लाह माफ़ करे, बट जिस तरह बचपन में करते कोई बड़ा रीज़न है ताकि टीचर मान जाएगा। ज़रूरी नहीं है आप ये इस किस्म की हरकतें करें, सच बोल दें और छोटा मोटा रीज़न भी हो तो भी बता दें। एक दफ़ा आपने सब कुछ कर लिया, आपने प्रैक्टिस भी कर लिया मिरर पे, फिर आपने छोटे डिसीजन में प्रैक्टिस कर लिया, फिर आपने मीडियम, फिर आपने बड़े में, आपने एंड में किसी से NO bolna कर दिया। अब उसके फ़ौरन बाद दो चीज़ें प्लीज़ याद रखें, वरना कोई फ़ायदा नहीं है सबका। एक, आपको पता है कि अगली तरफ से क्या रिस्पॉन्स आने वाला है, तो पहले से प्रिपेयर्ड रहें। आपको पता ही अगली ब-, जो बंदा है ये मानेगा नहीं, उस तरह से और मुझे परसुएशन करेगा, मुझे टैक्टिक लगाएगा कि मैं बस किसी तरह मान जाऊं। तो जिस बंदे को बोल रहे हैं वो जो चीज़ें करता है वो आपको पहले से पता हो, ताकि आप तैयार हों अगले जवाब के लिए। दूसरी बात, और ये पूरी वीडियो का सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है, और ये है कि गिल्टी फीलिंग जो आती है ना NO बोलने के बाद, <laughs> ना आए आपकी, इसीलिए आपको बताया कि इतनी सारी तहमीद बांधें और उसको रिक्वेस्ट करें और अच्छी बात करके आपने जेन्युइन रीज़न बोल के, सच बोल के बोल दिया आपने, तो गिल्टी ना हो। फीलिंग आएगी शुरू में गिल्ट होने की, आ, बहुत आएगी, लेकिन एक बात याद रखें, गिल्ट अगर आप गूगल करेंगे ना टर्म, गिल्ट तब होता है इंसान को जब कोई गलत काम करे, और वो होना भी चाहिए ताकि वो बाद में वो फिर से काम ना करे। लेकिन कोई गलत काम नहीं कर रहे आप, आपने हेल्दी काम किया है अपने लिए भी और अगले बंदे के लिए भी। तो इसकी गिल्टी की फीलिंग जो है ना, ये अगर आए भी तो उसको साइड पर रखें और उसको ओवर राइड करने करें, अपना दिमाग कहीं और शिफ्ट कर लें, अनलेस आपने कोई लाइफ थ्रेटनिंग चीज़ को आपने NO बोल दिया हो, बट, uh, ज़्यादा गिल्टी ना हो, इट्स ओके। NO बोल सकते हैं ज़िंदगी में किसी को कभी ना कभी बोल सकते हैं, ज़रूरी है दोनों पार्टीज़ के लिए। Thank you for watching. Video पसंद आए तो प्लीज़ शेयर करें, Youtube पे सब्सक्राइब करें, और थैंक यू फॉर वॉचिंग। <laughs> मैं बोल ही चुका हूँ पहले से, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, दूसरों को शेयर करें।